हेलो मेंबर्स, अब देखो आज मार्केट में काफी तगड़ा फॉल होता हुआ दिखाई दिया और फॉल की वजह क्या है कि भाई यहाँ पे मेजोरिटी में बीजेपी आती हुई नहीं दिखाई दी है। इसकी वजह से adani group stocks 20% 25% के स्टॉक आपको क्रैश होते हुए दिखाई दिए, इंक्लूडिंग यहाँ पे जितने भी पीएसयू स्टॉक्स थे वो भी क्रैश होते हुए दिखाई दिए। अब पॉइंट ये आता है कि सर वन वर्ड बताओ अदानी में क्या होने वाला है। तो देखो मैं वीडियो छोटा रखूंगा, टेंशन मत लेना, आपके काम का वीडियो होगा। और एक सिंपल आंसर मैं अभी देना चाहूंगा कि अगर अभी अदानी आपके पास है, पैनिक ना करो। यस, पैनिक ना करो। और मैं आपको बताऊंगा आगे स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है, क्या आपका पॉइंट सेट, माइंड सेट होना चाहिए जो आपके काम आ सकता है। लेकिन देखो हमारी जो अदानी पे एनालिसिस है अब तक की सबसे सटीक रहती हुई दिखाई दी है। हम लोगों ने आपको अदानी पे काफी तक सपोर्ट करने की कोशिश की है, तो पैनिक अभी तो नहीं करना है ऑन अ सीरियस नोट, ठीक है। लेकिन देखो आज एक वीडियो रख दिया है, नहीं देखा जाके देखेगा कि निफ्टी क्यों गिरा और आगे क्या सिनेरियो हो सकती है, पीएसयू स्टॉक्स में क्या करना चाहिए, एच यू, माफ कीजिएगा, एच एल के स्टॉक, बी एल, कोचिन शिपयार्ड जैसे स्टॉक में क्या करना चाहिए, ये सभी चीजें बताने की कोशिश की है। ये वीडियो आपके बहुत काम का होगा। हालांकि साउंड थोड़ा शायद कम होगा, लेकिन मेरा पॉइंट समझने की कोशिश करना और इसमें पॉलिटिकल एंट्री करने की कोशिश मत करना। मैं पॉलिटिकल व्यू मेरा नहीं रखता, मुझे चाहिए इन्वेस्टर्स प्रॉफिट करे, ठीक है। तो ये वीडियो आपके काम का हो सकता है। क्लियर? चलिए मुद्दे पे आ जाते हैं, यहाँ पे शॉर्ट एंड सिंपल रखेंगे। देखो मार्केट क्यों गिरा, सिंपल बात है कि यहाँ पे एनडीए जो अनुमान किया जा रहा था कि 350 400 सीट्स आ सकती है, लेकिन एनडीए के 300 सीट भी आती हुई नहीं दिखाई दी, 290 295 के आके सिमट गई। और इसमें जिनको नहीं पता है, एनडीए गठबंधन है, ठीक है, एनडीए गठबंधन है, वही छोटी मोटी पार्टीज इसमें कनेक्टेड होती है, जैसे कि, अ, इंडिया होती है ना, अ, कांग्रेस और दूसरी पार्टी आम आदमी पार्टी, ठीक है, वो भी गठबंधन है, तो दोनों गठबंधन है। तो हुआ क्या है कि बीजेपी के जो मेन मेजोरिटी वोट्स थे वो 240 के आसपास थे और एनडीए जो 295 क्रॉस कर चुकी है। तो हालांकि एनडीए वापस पावर में आ सकती है। हाल एक क्वेश्चन आ जाता है कि अगर एनडीए में छोटी मोटी जो पार्टीज है अगर इंडिया में चली जाती है, ऑपोजिशन में चली जाती है, कांग्रेस में चली जाती है, तो फिर यहां पे ये सरकार गिर सकती है, ये बात याद रखिएगा। हालांकि ये चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, लेकिन भाई लोग जो जितने भी इन्वेस्टर्स होते हैं ना, ठीक है, ये जितने भी पॉलिटिशियंस होते हैं ना, वो पैसे के यहाँ पे होते हैं। अगर उनको पैसा मिला या कुछ भी हुआ तो भाई डेफिनेटली पार्टी बदल सकती है। मैं किसी पे आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन भाई आपको इन्वेस्टर्स हो, आपको इन्वेस्टर तरह से सोचना है भाई, शेयर मार्केट में सोचना है, ठीक है। पॉलिटिक्स क्या करते हैं वो आप पे आपको नहीं देखना है, वो कहीं पे भी जा सकते हैं पॉलिटिशियंस, बात समझ रहे हो। तो आपको ये सोचना है कि भाई अगर वो चले गए तो क्या होगा, अगर नहीं चले गए तो क्या होगा, दोनों साइड सोचना है। बात समझ में आ रही है। हालांकि यहां पे जो न्यूज आती हुई अभी के लिए दिखाई दे रही है कि यहां पे वापस एनडीए थर्ड टर्म यहां पे बनाते हुए दिखाई दे सकती है, यहां पे अभी पीएम मोदी वापस आते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब मुद्दा ये आता है कि सर करे क्या, ठीक है, अदानी में क्या हो सकता है, कितना और गिर सकता है और स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, ये सभी चीजें बताऊंगा।
ठीक है, अब ध्यान से सुनो जो मैं बोलने वाला हूं। पॉइंट नंबर वन, आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि एनडीए में डेफिनेटली मोदी जी वापस आने चाहिए। मैं क्या वर्ड यूज करूं, ध्यान से सुनेगा जो बोल रहा हूं, ठीक है। मोदी जी भले बीजेपी गवर्नमेंट बनती है, भले एनडीए यहाँ पे सरकार बनाती है, लेकिन आपको देखना है कि मोदी जी ही वापस आने चाहिए। एनी how Modi ji वापस आने चाहिए। अगर मोदी जी पीएम बनते रहते हैं, कंटिन्यू करते हैं, तो डेफिनेटली अदानी स्टॉक्स वापस रिकवर करने वाले हैं, जिसमें चांसेस हाई बन जाते हैं, ठीक है, जिसमें चांसेस हाई बन जाते हैं। हालांकि अलायंस होते हैं तो भाई अलायंस वाले बोलते हैं कि भाई मुझे यहाँ पे पीएम बना दो, ठीक है, अलायंस होती है ना, अलायंस तो कोई भी कुछ भी कर सकती है, वो सरकार गिरा भी सकती है छोटी मोटी पार्टीज। तो आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि भाई उसमें कोई नेगेटिव सिनेरियो ना आ जाए। अगर नहीं आता है तो अदानी वापस रिकवर कर लेगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे पीएम मोदी नहीं बनते या फिर ऑपोजिशन बनता है, तो आपको अदानी में नीचे के लेवल से आपको एंट्री करने का सोचना है। अदानी में जनरली इश्यूज नहीं आएंगे, वो बात याद रखेगा। बीजेपी आए या ना आए, मोदी जी को ज्यादातर फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जहां तक आप ऑपोजिशन को समझते हैं, अगर कोई पॉलिटिक्स में है, अगर ऑपोजिशन को समझता है, तो अदानी को डेफिनेटली यहां पे थोड़ा प्रॉब्लम होगा, लेकिन आगे भी जाके उनको बेनिफिट डायरेक्टली इनडायरेक्टली हो सकता है, ठीक है। क्योंकि भाई ये भी मार्केट में बड़े दिग्गज है और जनरली अदानी को प्रॉब्लम्स ये क्या होता है, बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है। बिजनेसमैन को नए कॉन्ट्रैक्ट्स पे डिपेंडेंट करता है। अगर मान लो यहाँ पे नए कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ नई गवर्नमेंट के साथ यहाँ पे अलायंस बना दिया तो भी कोई इश्यूज नहीं होगा, बात समझ रहे हो। लेकिन पॉइंट क्या आ जाता है कि आपको पीएसयू क्यों नहीं देखने और अदानी क्यों देखना है, क्योंकि अदानी डेफिनेटली बेनिफिटेड हो सकती है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, बात समझ रहे हो। तो शॉर्ट एंड सिंपल में अदानी में पैनिक तो नहीं करना है एनी how, बस इतना ध्यान में रखना है कि कितना गिर सकता है। मान लो यहाँ पे मोदी जी वापस आ जाते हैं तो थोड़ा ही गिर के वापस रिकवर कर लेगा, और अगर नहीं आते हैं तो नीचे जाके रिकवर करेगा, बात समझ रहे हो, ठीक है। तो ज्यादा पैनिक करने की कोशिश मत करना। अदानी ग्रुप के स्टॉक्स के अंदर अदानी वापस रिकवर कर सकते हैं, लेकिन मुद्दा आता है कितना फॉल करे। तो आपको सिर्फ अभी के लिए इतना ध्यान में रखना है, अभी एवरेज का नहीं सोचना है। ऐसा डिस्क्लेमर मेरे पास पड़ा है, मैंने यहाँ पे एवरेज किया था आज के दिन के अंदर, लेकिन मैंने एग्जिट कर लिया एक परसेंट के लॉस के अंदर। और आप यहाँ पे ये समझिएगा कि कल भी शायद थोड़ा बहुत और फॉल करता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर कोई मेजर अपडेट्स गवर्नमेंट में नहीं आती है तो कल भी ये थोड़ा फॉल कर सकता है पांच छह परसेंट, ठीक है। लेकिन अगर कोई मेजर अपडेट्स आ जाती है तो कल भी रिकवर कर लेगा, ठीक है। अगर है तो पैनिक मत करना। और आप सिर्फ ये ध्यान में रखना कि एक बार पीएम मोदी जी को शपथ लेने दो, ठीक है। पीएम मोदी जी जो मेरे हिसाब से आठ या नौ तारीख को होंगे, जहां तक मुझे अंदाजा है, अगर मैं गलत हूं मुझे कमेंट में करेक्ट कर देना, ठीक है। पीएम मोदी जी अगर शपथ ले लेते हैं उस दिन आपको वापस अदानी ग्रुप के स्टॉक्स तगड़ी रिकवरी करते हुए दिखाई दे सकते हैं। बात समझ में आ रही है? अब पॉइंट ये आ जाता है, सर आपने डिफेंस में ना क्यों बोला और आपने अदानी में क्यों हां बोला, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। तो मैं आपको सिंपल बात समझाता हूं। देखो, अदानी इसके साथ पॉलिटिकल कनेक्शंस है, ठीक है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, पूरी दुनिया जानती है करंट गवर्नमेंट के साथ पॉलिटिकल कनेक्शंस है। लेकिन डिफेंस में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करती है, तो इन्वेस्टमेंट के लिए बिल पास होने चाहिए।
बात समझ रहे हो? बिल पास होनी चाहिए। और उसमें बहुत सारी चीजें होती है कि भाई मैं बोलूँगा भाई ये बिल पास नहीं करना है, वो बिल पास नहीं करना है, वगैरह वगैरह। लेकिन जो ये पॉलिटिकल कनेक्शंस होते हैं, ठीक है, उनके लिए तो अलग ही बेनिफिट होता है भाई, उनको कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाले होते हैं तो वो मिल ही जाते हैं, ठीक है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मिल ही जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। 2014 की बात कर ले या 2019 की बात कर ले, 2014 में भी ऐसा होता, ठीक है, ऐसा ही हुआ था। तो पॉइंट ये आ जाता है कि इनको डायरेक्टली इनडायरेक्टली बेनिफिट होगा ही, ठीक है। देखो आप खुद की फैमिली को ज्यादा सपोर्ट करते हैं बजाय बाहर की फैमिली के, ये सेम चीजें हैं। अदानी खुद की फैमिली है, ये जो अभी करंट गवर्नमेंट है एनडीए, ठीक है, वो खुद की फैमिली का यहाँ पे अदानी ग्रुप का भाग है, ना ही पीएसयू स्टॉक्स। पीएसयू का काम अलग है, ठीक है। गवर्नमेंट कुछ रिफॉर्म्स करना चाहती थी जिसमें पीएसयू का नाम आ रहे थे, लेकिन अदानी, अदानी यहाँ पे इंडिया के साथ वो मिलना चाहती है, इंडिया के साथ ग्रो करना चाहती है। इंडिया यानी कि मैं एनडीए मोदी जी की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो हर एक का माइंडसेट, पॉइंट ऑफ व्यू अलग-अलग होता है। तो मेरी अगर बात आप समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, तो इसमें अभी के लिए पैनिक करने की कोशिश ना करना। हाँ, एंट्री, एवरेज, एग्जिट वो बाद में हम लोग डिसाइड करेंगे, डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए स्टॉक को जहां पे कंसोलिडेट होना है होने दो। देखो ये ना आपने कंसीडर किया था ना मैंने कंसीडर किया था कि भाई यहाँ पे इतनी मेजोरिटी से बीजेपी नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी एग्जिट पोल पॉजिटिव बता रहे थे, ऑलरेडी यहाँ पे माना जा रहा था कि भाई मोदी वेव्स है, ठीक है। तो ना आपने सोचा था ना हमने सोचा था, बात समझ रहे हो। तो इसकी वजह से यहाँ पे अदानी ग्रुप के स्टॉक ज्यादा गिरते हुए दिखाई दिए और दूसरे स्टॉक ज्यादा गिरते हुए दिखाई दिए, वरना हम, हम लोग ज्यादा मान लो एग्जिट कर लेते, पूरा पोर्टफोलियो खाली कर देते, तो यहाँ पे इतना ज्यादा पैनिक किसी को भी नहीं होता, ठीक है। और हमेशा मैं बोलता हूं कि इलेक्शंस होते हैं ना, तो एक सेफ्टी के लिए थोड़ा फंड्स फ्री रखो। मैंने हमेशा आपको बोला है, भले आप अच्छे स्टॉक आपके पास है, थोड़ा फंड्स फ्री रखो ताकि आपको एवरेज करने का मौका मिले। ये बात मेरी आज भले आप यहाँ पे भूल गए, लेकिन नेक्स्ट टाइम याद रखना, मैं एसएमएफ आपको हर बार बोलता हूं कि फंड्स फ्री होने चाहिए, मेजर इलेक्शंस में नेगेटिव पॉइंट रखना चाहिए, वो आपके काम आने वाला है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो अभी अदानी में पैनिक मत करना, जितना फॉलोअर है उसको होने दो, पैनिक मत करना। नीचे के लेवल से हम लोग एवरेज करने की कोशिश करेंगे, सपोर्ट लेने की कोशिश करेंगे, वापस चार छह महीने में रिकवर हो जाएगा। हाँ, टाइम लेगा रिकवर करने में, ये बात याद रखिएगा। अब जितना भी लाइफ हाई है वहां पे शायद जाए नहीं, लेकिन टाइम लेगा थोड़ा रिकवर करने में, उसके बाद ये जाए, ठीक है। कम से कम छह महीना लेके जा सकता है, ये बात पकड़ के चल सकते हैं। क्लियर? होप ये पॉइंट आपको समझ में, आज का वीडियो समझ में, कोई कोई भी डाउट होता है कमेंट जरूर आप कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जरूर जुड़िएगा, सर्च करना है माई StockMarket Funda, और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करना है, हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कोई भी एक में एनीवन, और इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। और आपको क्या लगता है मुझे जरूर कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, आपको क्या लगता है अदानी ग्रुप पीएसयू स्टॉक्स में क्या होगा। देखो हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है, तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू मुझे जरूर मेंशन करना। क्लियर? मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।